नेपाली इध्यास मां सामजे क्रांते की प्रमोखगुआ योगमाय नियोपाने नलेख्येको इध्यास होन। जसको इस्थान लिनाना कसेले सके नता सकने छन। योगमाय ले आवज बिहिन को आवज उठाएं। जुजारू मैलाबादी थीन। योगमाय एको बिवहा रामहरी कोईलारा संग पांच पर्षको उमेरमा भायको थियो। बिवहा को दुई बर्षे में अर्थात साथ बर्षको उमेरमा उनले पती भियो खेपन परेओ। तो समय मा बिद्वा बिवहालाई अच्छम्य कारे मानीं थियो। बिवहा का मुल्य मानेताने थाना पाउदेई बैभाविक जिवनमा बाद्येकी। उनले सत्र बर्षको उमेरमा दोस्रो बिवहा करेरा सामाजिक गुरुती रर समक्रिन सोच माथी चोटीलो प्रहार गरेन। तरह महिलाले आखो कुछी बिवहा करदा उतावलिको संग्यातीने ततकालीन नेपली समाजमा उनको दोस्रो बिहलाई सहजेई लिन्यावस्ता थिये न। जसका कारण उनले अनेक सामजिक उत्पिडन, अपमान र तिर्षकार को सामाना गर्नू पर्यो। ततकालीन समयमा महिलाले पढ़ूने परिपपाटी ने थियेना, महिलालाई बिद्याले पठाउदा पाप लाक्चा भने मान सिप्ता थियो। तरेस्तो प्रतिकूल परिस्थितिमा पनी उनी बिद्यालेको प्रांगाण मा पाइला नटकी साक्षार भयरे छुरिन। कालांतर मां उनी विख्यात आशु कभी बर्न पोगीन। उनी आफना कभीतार भजन को संग्रा मानपत जन्चेताना जगाने का थिन। उनका रचाना हरू सासक प्रती लक्षित हुन थे। ततकालीन समयमा उनी महिला बिरोदी धानमिक नियम हर को खुलेर बिरोद गरने उनी एकलो मानत थिन। योग माय ततकालीन निर्न कुष राना सासं को खरो बिरोदी थिन। उनी नेपाल को सामजिक आंदोलन की अगवा समेत हुन। नेपाल को पलिलो महिला संस्था नारी समिती की संस्था पक हुन। दुई हजार समर्थक को सात्मा उनले 24 बुदे माग ततकालीन प्रदानमंति लाई बुजाय की थिन। सो माग पत्र ले सती प्रता उन्मुलन मा स्वयक पुर्याय को बिश्वास करी छुँँछ। उनले हामिलाई न्याय मुलत बिदिको शासन देव नवे हामि आत्म दह गाने छौं। भनी राना प्रदानमंति जुद्ध समसरलाई 200 बंदा बड़ी अनुयाय को हस्थाक छर को माग पत्र बुजाय की थिन। तरपची जब उनको माग सुनुआई भायना 24 जना अनुयाय सहित योगमाय ले सामविक रुमा अंगी समाधी गरने योजना बनाईन। यो था पाय पची उनेहरू पक्राव परे। चार महिनाको जेल बंधन पची योगमाय मुक्त भायन। नियाय मुलक समाच स्थापाना गरी छानने द्रडे संकल्प गरेगी योगमाया जेल सास्ती पची पची पनी आपनो लक्षे बाटा बिचलित भायनन। राना सासक बाटा सुधार का माग सम्मदन हुने छाट न देखे पची। सरसती जना अनुयाई सैथ योगमायले सामयक रूपमा विक्रम सम्मद उन्नैसे अंठानब्बे असार 31 गते का दिन। निरनकुष राना सासन का अवसान होश, धर्मा राज कोश थापाना होश, भन्दै औरुन खुलामा हांप भालेरा देहा त्याक गरेन। उनको सम्मर्थन गदै तेस पच्छी पनी नौ मैलायले अरुन नदीमा बगेरा देहां त्याक गरेकुं विश्वास करें छा। अफनो आवाज दबायरा निरनकुष राना सासन का अगारी पुरे नेपाले घुणा टिकेको समयमा पनी सती प्रथा बिद्व प्रथा रा अनिये सामजेक कुरुती बिरुद्धा खुलेरा आवाज ठाउनी योगमाया साथ चै निडर र जुजारू नेत्र थीन। महिला अधिकार का लाई अव्यान चलाउने योगमाया नेपाल को पहलो महिलाबादी हुन। नेपाल को महिलाबादी आंदोलनको इत्यास मा योगमाया चुटाउने नमिलने पात रहुन। उनको अनुपस्थितिमा नेपाल को महिलाबादी इत्यास अपूरो हुच बन्ने है का सरकार तता सम्पूर्ण मानाप अधिकार कर मिले राख्वा परछा। तेस मापनी महिला अधिकार कर मिले तेस तर्भ बिशेश ध्यान देनुपर छा।